सुपरफास्ट राजस्थान में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ में नुपुर जारोली जैन। सुपरफास्ट खबरों की शुरुआत से पहले अहम खबर आपको बता दें कि विधायक धर्मपाल चौधरी का निधन हुआ है। विधायक चौधरी ने गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में अंतिम सांस ली। रात तीन बजे मेदांता अस्पताल में अंतिम सांस ली धर्मपाल चौधरी ने और पैतृक गांव जाट बहरोड़ में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। इस पर बीजेपी नेताओं ने संवेदना जाहिर की है। आपको बता दें कि मुंडावर से वर्तमान में बीजेपी विधायक थे धर्मपाल चौधरी और पिछले ही कार्यकाल में संसदीय सचिव भी रहे। विधायक चौधरी का पार्थिव देह पैतृक गांव के लिए रवाना कर दिया गया है। उनके पैतृक गांव बहरोड़ के लिए जाट बहरोड़ के लिए रवाना किया गया। आपको बता दें कि राजस्थान विधानसभा के सदस्य विधायक धर्मपाल चौधरी का बुधवार रात को निधन हो गया और बीजेपी के मुंडावर से विधायक धर्मपाल चौधरी गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती थे। धर्मपाल चौधरी को सीने में दर्द की शिकायत थी, जिसके चलते उनको मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया और सुबह करीब तीन बजे हार्ट अटैक से उनका निधन हो गया। उनका पार्थिव देह उनके पैतृक गांव जाट बहरोड़ में लगभग दोपहर बाद पहुंचेगा, जहां पर करीब तीन बजे उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। गुरुग्राम के मेदांता में उन्होंने अंतिम सांस ली। इससे बीजेपी पार्टी और उनके परिवारजन मित्रगण में शोक की लहर है। धर्मपाल चौधरी वर्तमान में जाट राजनीति के कद्दावर चेहरे में से एक थे। पिछले कार्यकाल में ही संसदीय सचिव भी रहे और 2003, 2008 और 2014 में बीजेपी से विधायक रहे धर्मपाल चौधरी। और साथ ही कई ऐसी चीजें जिनको लेकर वो चर्चा में रहे, लेकिन श्रम मंत्री जसवंत यादव को नसीहत को लेकर के वो चर्चा में आए थे। मुंडावर विधायक धर्मपाल चौधरी के निधन से उनके पैतृक गांव जाट बहरोड़ में शोक की लहर है। विधायक चौधरी के घर पर लोगों के पहुंचने का सिलसिला भी शुरू हो गया। बड़ी संख्या में लोग विधायक के घर पर पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि विधायक धर्मपाल चौधरी का गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में इलाज के दौरान निधन हो गया।
करीब तीन बजे के आसपास हमारे विधायक माननीय धर्मपाल जी चौधरी की हृदय गति रुकने की वजह से निधन हो गया। उनका ट्रीटमेंट लीवर इन्फेक्शन का वेदांता में गुड़गांव चल रहा है।